आई होप आप सभी को Derivatives के फर्स्ट प्रिंसिपल का कंसेप्ट अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब एक Concept Test करते हैं। इसमें हमें एक फंक्शन गिवन है f x is equal to hundred और हमें Derivatives के फर्स्ट प्रिंसिपल का यूज करके इस फंक्शन का डेरिवेटिव फाइंड करना है। तो अब आप इस क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की ट्राई कीजिए। So please pause the video here and take four minutes to solve this question. I hope आप सभी ने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया होगा। तो चलिए अब हम इसका सॉल्यूशन डिस्कस करते हैं। हम ये ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि डेरिवेटिव के फर्स्ट प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग एफ डैश एक्स का ये फॉर्मूला होता है, या फिर किसी भी फंक्शन एफ एक्स के डेरिवेटिव को फाइंड करने का ये फॉर्मूला होता है। अब इसके लिए हमें एफ एक्स पता होना चाहिए और f of x plus h पता होना चाहिए। सो एफ एक्स तो गिवन है हंड्रेड। अब हम f of x plus h की बात करें तो देख सकते हैं कि जो फंक्शन है वह एक कांस्टेंट फंक्शन है, तो x की किसी भी वैल्यू के लिए इसकी वैल्यू हमेशा हंड्रेड ही रहेगी। That means f of x plus h की भी वैल्यू हंड्रेड ही रहेगी। तो इन सभी वैल्यूज को जब हम फॉर्मूला में पुट करेंगे तो हमें एफ डैश एक्स की वैल्यू जीरो के इक्वल मिलेगी। दैट मीन्स जो हमें फंक्शन गिवन था f x is equal to hundred, उसका डेरिवेटिव हमें जीरो मिला है। इसे हम ग्राफिकली भी समझ सकते हैं। जो फंक्शन है f x is equal to hundred, उसे हम कुछ इस तरह भी लिख सकते हैं कि y is equal to hundred. अब यदि हम y is equal to hundred को ड्रॉ करें तो वह ये स्ट्रेट लाइन होगी। हम पढ़ चुके हैं कि डेरिवेटिव होता है dy upon d x, जो कि होता है change in y upon change in x। हम ग्राफ से क्लियरली देख सकते हैं कि x के किसी भी इंटरवल के लिए y में कोई चेंज नहीं हो रहा है। That means change in y है वह जीरो के इक्वल है। इसीलिए हमें dy upon d x या फिर एफ डैश एक्स की वैल्यू जीरो मिली थी। यदि हमें कोई फंक्शन इस तरह का गिवन हो कि f x is equal to any constant, तो उसके लिए हमेशा ही उसका डेरिवेटिव जीरो आएगा, क्योंकि उसमें सेम कंसेप्ट अप्लाई होगा। दैट मीन्स हम यहां से कह सकते हैं कि किसी भी कांस्टेंट फंक्शन का डेरिवेटिव ऑलवेज जीरो होता है।